पश्चिम बंगाल में TMC और BJP इस कदर आमने सामने है कि वहां की सियासत में पति पत्नी भी अब पूर्व पति पत्नी हो चुके हैं। हाई प्रोफाइल सीटों की बात करें तो कई सारे ऐसे चेहरे सामने आते हैं जिसमें शत्रुघ्न सिन्हा का नाम लिया जाता है। इसके अलावा अधीर रंजन चौधरी जहां से चुनाव लड़ने वाले, वहां भी एक बाहरी चेहरे को उतार दिया गया है। ये सारी बातें हो रही है, लेकिन Bishnupur सीट की आज मैं ऐसी आपको स्टोरी बताने जा रही हूं जो कि बहुत ही दिलचस्प है। दरअसल यहाँ पे पूर्व पति-पत्नी एक दूसरे के सामने राजनीति करते हुए नजर आ रहे हैं और एक दूसरे पर निजी हमले भी कर सकते हैं। ये भी चुनावी माहौल में आपने आपको देखने को मिलेगा। Bishnupur वो सीट है जहां से soumitra khan है BJP के। दो हज़ार उन्नीस में भी उन्होंने चुनाव जीता था और जो BJP ने अभी एक सौ पचानवे लोगों की लिस्ट जारी की है उम्मीदवारों की, उसमें soumitra khan को भी ये टिकट मिल चुका है। लेकिन जब TMC ने अपने बयालीस उम्मीदवारों की लिस्ट जारी की, उसमें सबसे दिलचस्प पहलू ये सामने आया कि वहां से जिसका नाम sujata mandal का उम्मीदवार के तौर पर रखा गया Bishnupur से, दरअसल वो soumitra khan की पूर्व पत्नी है। इनका जो तलाक हुआ था उसके पीछे भी सियासी वजह, जरा मैं पीछे की कहानी आपको बताती हूँ कि हुआ क्या था। साल दो हज़ार उन्नीस में इसी Bishnupur में sujata mandal अपने पति के लिए कैंपेन करने आया करती थी, तब भी वो BJP के उम्मीदवार थे और वो दो हज़ार उन्नीस में चुनाव जीते भी और BJP ने अपनी जड़ें जमाई। लेकिन दो हज़ार उन्नीस से दो हज़ार इक्कीस आते आते, यानी लोकसभा चुनाव से विधानसभा चुनाव आते आते, दोनों के बीच की तलखियां इस कदर बढ़ी कि सीधे BJP से नाराज होकर sujata mandal ने TMC ज्वाइन कर लिया। जब sujata mandal ने TMC ज्वाइन किया तो ऑन कैमरा आकर soumitra khan ने कहा कि मैं अब उन्हें छोड़ने का ऐलान करता हूं। यानी ये सब कुछ कैमरे के सामने हो रहा था और इसके बाद दोनों ने तलाक का प्रोसेस किया और दोनों के बीच में तलाक हो गया। यानी ये तलाक की वजह भी पश्चिम बंगाल की राजनीति ही और BJP और TMC वर्सेस जो वहां पे लड़ाइयां चलती हैं उसका ही नतीजा ये रहा। अब दो हज़ार इक्कीस में क्या हुआ, दो हज़ार इक्कीस में sujata mandal को TMC ने टिकट तो दिया आरामबाग से, लेकिन वो चुनाव हार गई। अब इस बार mamata banerjee ने जो चुनिंदा महिलाओं को टिकट दिया है उसमें sujata mandal का भी नाम लिया जा रहा है। लेकिन दिलचस्प पहलू यह है कि जो चुनाव वो लड़ रही हैं अपने पूर्व पति के ही खिलाफ लड़ रही हैं। अब आने वाले वक्त में ये चुनाव इसलिए भी, ये सीट पर्टिकुलर इसलिए भी दिलचस्प होने जा रहा है क्योंकि ये पति पत्नी, पूर्व पति पत्नी जब चुनावी मैदान में उतरेंगे, जब कैंपेन करेंगे तो लोगों को जब अपनी अपनी पार्टियों के लोक लुभावन बातें बताएंगे, उस दौरान एक दूसरे पर निजी हमले भी करते हुए नजर आएंगे। क्योंकि सियासत में अमूमन हमने देखा है कि लोग जीत हार के लिए किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार हो जाते हैं और यही सूरत हमें पश्चिम बंगाल में भी देखने को ये तस्वीर मिलने वाली है। हालांकि अभी तो चुनावी कैंपेन उस तरीके से शुरू नहीं हुआ है। जब आने वाले दिन में Bishnupur सीट पर हाई प्रोफाइल कैंपेनिंग होगी तो जाहिर सी बात है कि mamata banerjee भी वहां पर जाकर चुनाव प्रचार करेंगी, soumitra khan को लेकर वो भी बड़ी बातें करेंगी और sujata mandal के मन में जो भावनाएं हैं वो तो वो जाहिर करेंगे ही कि किस तरीके से वो टारगेट करती हैं अपने ही पूर्व पति को।